भगवान के साथ एक कैसे हों? भगवान के प्रति अनन्यता क्या है? नारद भक्ति दर्शन में सूत्र की व्याख्या करते हुए पूज्य स्वामी श्री अखंडानंद सरस्वती जी महाराज लिखते हैं कि अनन्यता का स्वरूप क्या है, देवर्षि नारद यहां बतलाते हैं। वे कहते हैं, अन्य आश्रयाणाम त्यागो अनन्यता। अपने इष्ट से, अपने भगवान से भिन्न दूसरे सब आश्रयों के त्याग का नाम अनन्यता है। ज्ञान में अनन्यता है एक अद्वितीय परमात्मा का ही अनुभव, दूसरी कोई वस्तु सत्ता है ही नहीं। परमात्मा अविनाशी है, वह परिपूर्ण है, अनंत है। परमात्मा अद्वितीय है। आत्मा और परमात्मा एक ही है। यह है ज्ञान की अनन्यता। देवर्षि नारद जी ने यहां भक्ति की अनन्यता को स्पष्ट किया है कि दूसरे का सहारा मत लो। हरि से जोरी सबन सो तरयों, संसार से वैराग्य और भगवान से राग। दूसरे आश्रयों को मन से हटा दो। किसी को धन का आश्रय होता है कि जो चाहेंगे रुपयों से हो जाएगा। एक दस वर्ष का बालक था, वह चांदी की थाली में गंगा जी की पूजा सामग्री लेकर पूजा करने गया। पूजा करके उसने थाली भी गंगा जी में फेंक दी। साथ में जो नौकर गया था वह बोला, बाबू आपने थाली फेंक दी, अब तो मुझ पर डांट पड़ेगी। बालक ने गर्वपूर्वक कहा, तुम समझते क्या हो, मैं ऐसी दस थालियां मंगा दूंगा। यह बालक का धन मद है, उसे अपने धन का अहंकार है। ऐसे धन से अहंकार पाने वाले लोगों को यह भ्रम रहता है कि हम धन के द्वारा महात्मा को या ईश्वर को खरीद सकते हैं। यह है धन का आश्रय। मेरे एक परिचित अमेरिका गए। वहां उनसे एक विद्वान ने पूछा, आपके देश की विशेषता क्या है? वे बोले, हमारे देश में एक ऐसे प्रकार के लोग होते हैं जिन्हें धन से खरीदा नहीं जा सकता। कांग्रेस के सुप्रतिष्ठित विद्वान श्रीमन नारायण अग्रवाल अमेरिका गए। वहां उन्हें एक मनुष्य आकार यंत्र दिखलाया गया जो मनुष्य के समान बहुत सी बातें कर लेता था। यंत्र दिखलाने वाले ने पूछा कि आप इस यंत्र को देखकर हमारे देश के संबंध में क्या राय बनाओगे? श्रीमन नारायण जी ने कहा, आपके देश में ऐसा यंत्र है, इसलिए यह देश महान है, ऐसा तो मैं नहीं मानता, किंतु इस देश में ऐसा यंत्र बनाने वाला मस्तिष्क है, इसलिए मैं इस देश का सम्मान करता हूं। यंत्र, धन, भवन, वस्त्र ये बड़े नहीं हैं, बड़ा है इनका निर्माता और इनका उपयोग करने वाला। ये सब तो जड़ हैं, अतः इनका आश्रय लेना जड़ का आश्रय लेना है। भक्त इनका आश्रय नहीं लेता। कुछ लोगों को धन का नहीं तो कर्म का आश्रय होता है। वे मान लेते हैं कि धन हाथ का मैल है, किंतु समझते हैं कि कर्म से सब कुछ हो जाएगा। कर्म का आश्रय दो प्रकार का होता है, बहिरंग और अंतरंग। खेती, व्यापार, कारखाना आदि बहिरंग कर्म है और इनका आश्रय बहिरंग कर्म आश्रय है। योगाभ्यास, जप, तप आदि अंतरंग कर्म है और इनका आश्रय अंतरंग कर्माश्रय है। भक्त यह भरोसा नहीं करता कि हमारे इतने जप से, इस तपस्या, व्रत या अनुष्ठान से भगवान हमारे वश में हो जाएंगे। भगवान मनुष्य के किसी कर्म के मूल्य से खरीदे नहीं जा सकते। श्री रामानुज आचार्य ने कहा, हे प्रभु, संसार में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हम आपको जप तप पूजन देते हैं, आप हमको विनिमय में संसार दीजिए। कुछ लोग भजन करके भगवान से संसार अपनी किसी सांसारिक कामना की पूर्ति मांगते हैं। कुछ लोग भगवान से भगवान को ही मांगते हैं और कुछ उनकी कृपा का आश्रय चाहते हैं। जप, तप, व्रत, दान आदि कर्म भगवान का मूल्य नहीं बन सकते। इसलिए भगवान ने कहा है, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज। धर्म आश्रयता का परित्याग करके भगवान की शरण लेनी चाहिए। भगवान ही उपाय साधन हैं और वे ही साध्य भी हैं। कुछ लोग जीव का आश्रय लेते हैं कि अमुक व्यक्ति, अमुक गुरु मेरा भला करेगा, अमुक मेरे हित के लिए चमत्कार कर देगा। कुछ लोगों को अपने बल का आश्रय होता है कि मैं इतना जप अनुष्ठान करके भगवान को प्रसन्न कर लूंगा। यह स्वबल आश्रय भी अन्य आश्रय ही है। अपने इष्ट के अतिरिक्त दूसरे के इष्ट का आश्रय भी अन्य आश्रय है कि अमुक अपने इष्ट से मेरा कल्याण कर देगा। हमारा इष्ट यदि ईश्वर है तो हम ईश्वरवादी हैं, अन्यथा हम ईश्वरवादी नहीं हैं।
श्री मैथिली शरण गुप्त ने कहा है, राम तुम मानव हो, ईश्वर नहीं हो क्या? तो मैं निरीश्वर हूं, ईश्वर क्षमा करे। प्रतिवर्ष व्रज में चौरासी कोस की परिक्रमा यात्रा उठती है। ये यात्राएं तो कई उठती हैं, किंतु उनमें से सबसे अधिक भीड़ उस यात्रा में रहती है जिसमें श्री वल्लभ संप्रदाय के गोस्वामी जी प्रमुख होते हैं। एक बार यह यात्रा निकली, नंदगांव में यात्रा का पड़ाव रहा। उसमें गोस्वामी जी का दरबार लगा था। पास से ही नंदगांव के एक गोस्वामी ज्वार का बोझ लेकर निकले तो लोगों को बैठे देखकर बोझ पटक दिया और डंडा टेक कर खड़े हो गए। जो लोग उन्हें पहचानते थे उन्होंने कहा, जय नंदलाल की। अब यात्रा में जो श्री गोस्वामी जी महाराज थे उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? नंदगांव के गोस्वामी जी ने उत्तर देने के स्थान पर प्रश्न किया कि तुम कौन हो? प्रश्न उत्तर चला कि हम अनन्य हैं, हम फनन्य हैं। एक ने कहा कि फनन्य क्या होता है, दूसरे ने कहा कि अनन्य क्या होता है। जो श्री कृष्ण को छोड़कर अन्य किसी देवी देवता, काली भैरव, गणेश, इंद्र आदि की पूजा न करे उसे अनन्य कहते हैं। गोस्वामी जी ने बताया। नंदगांव वाले गोस्वामी जी बोले, जो कृष्ण को छोड़कर दूसरे किसी का नाम भी न जाने वह फनन्य है। निज प्रभु के बल बदत न काहू, इसमें प्रबल मनोबल है। भक्त की यह सुदृढ़ मनस्थिति है, इसे शिथिल करने वाली कोई शक्ति संसार में नहीं है। लोगों का भगवान में भाव न होने से अंतःकरण की शुद्धि नहीं हुई। अंतःकरण को सहारा चाहिए। जैसे चलते समय मनुष्य एक पैर जमाकर तब दूसरे पैर को आगे बढ़ाता है। यदि पैर जमाए बिना ही दूसरा पैर उठा दे तो वह गिर पड़ेगा। इसी प्रकार पहले भगवान को पकड़ो, तब संसार को छोड़ो। बिना भगवान को पकड़े संसार को छोड़ोगे तो संसार छूटेगा नहीं। लोग घर छोड़कर साधु होते हैं, पर वहां भी महल बनवाने में लग जाते हैं। माला पर भगवान नाम गिनना तो गया, ईंट ढोने वाले गधे गिनने में लग गए। लोग घर द्वार छोड़कर वृंदावन वास करने आए और मैंने देखा है कि वे वहां भी वही सट्टा करने लग गए।
ईश्वर को नहीं पकड़ोगे तो जहां कहीं भी जाओगे वहां संसार तुम्हारे साथ लगा रहेगा। काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि आज्ञा पालक नहीं है कि तुम आज्ञा दोगे तो ये तुम्हारे चित्त से चले जाएंगे। इनके लिए तो चित्त में स्थान ही रिक्त मत रहने दो। यदि हृदय ईश्वर से परिपूर्ण है तो उसमें ये काम आदि आ ही नहीं सकते, और यदि हृदय खाली है तो उसमें ये आए बिना मानते नहीं हैं। अंतःकरण में जो अंतःकरण का आश्रय होकर बैठा है वह अंतःकरण का विषय नहीं होता। परमात्मा के अतिरिक्त दूसरी वस्तु है ही नहीं। वही सत्ता प्रकाश एवं आनंद के रूप में सर्वत्र स्फुरित है। धर्म, अधर्म, ईश्वर, जीवन आदि सब उसी में प्रकाशित हैं। हमारे नेत्र परमात्मा के ही प्रकाश में देखते हैं। अंतःकरण, मन, बुद्धि तथा अहम की प्रतीति जिससे होती है वह अपने हृदय में ही विराजमान है। उसी का आश्रय ग्रहण करो और किसी का नहीं। भगवत विरोधी तत्वों के प्रति उदासीन रहो, उनसे बचकर चलो। जो विरोध या लड़ाई करता फिरे वह तो निकम्मा है। यही हानि, बड़ा भारी दोष, अंधापन, जड़ता एवं मूर्खता है कि एक क्षण भी भगवान के चिंतन के बिना व्यर्थ खोया जाए। एक महात्मा ने एक दृष्टांत सुनाया था कि एक कुत्ते ने सौ मील की यात्रा करने का निश्चय किया। उसने सोचा दस मील प्रतिदिन चलेंगे और दस दिन में पहुंच जाएंगे। पर जैसे ही अपने गांव से दूसरे गांव पहुंचा, वहां के कुत्ते उसे काटने दौड़े। उसने पूंछ दबाई और भागा। गांव से बाहर तक खदेड़कर वे कुत्ते लौट गए। यही क्रम चलता रहा। इस प्रकार जाति भाइयों ने सहायता की और दस दिन के स्थान पर दो ही दिनों में वह अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच गया। यदि वह लड़ाई करता तो पहले ही घायल होकर किसी गांव में पड़ा रह जाता। संसार में इसी प्रकार विरोधियों से बचकर भागो, लड़ाई करने के चक्कर में मत पड़ो। काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि ये शत्रु हैं, इनसे भी लड़ने मत लगना। इनमें से एक एक को जीतना अत्यंत कठिन है। भगवान की प्राप्ति होने पर ये अपने आप चले जाएंगे, अपने आप छूट जाएंगे। बड़े बड़े योगी जो निर्जन वन में वर्षों से साधना करते हैं, उनके मन में भी काम, क्रोध या लोभ आ ही जाता है। यह शरीर जब तक श्मशान न पहुंच जाए तब तक चित्त का भरोसा नहीं है।
अतः अपने मन को इन काम आदि को हराने में न लगाकर भगवान को पकड़ने में लगा लो। आजकल तो युग का ऐसा प्रभाव है कि लोग संतोषपूर्वक धन वृद्धि में, निष्काम भाव से वंश वृद्धि में और अहिंसा पूर्वक शत्रु को पराजित करने में लग जाते हैं। इस भ्रम के चक्कर में तुम मत पड़ो। आजकल त्यागी जी की कुटिया महल से बड़ी बनती है, ब्रह्मचारी जी की संतान परंपरा लंबी होती है, भक्तराज माला लिए न्यायालय में ही दिखते हैं। तुम ऐसे बाह्य आडंबर में मत पड़ो, बस तुम तो केवल भगवान की शरण में रहो। उनकी शरणागति ही परम आनंददायक है।